Students, अब हम next topic पे जा रहे हैं, Debye Huckle Law हम last वीडियो में पढ़ चुके हैं और इसके आगे अब हम पढ़ रहे हैं Debye Huckle Limiting Law और साथ में Stocks Law तो अब हम देखते हैं Debye Huckle Law हमने जो पढ़ा था उसमें क्या था कि हम पहले ये देख चुके हैं कि जो Mean Activity Coefficient या मार्थे सक्रेता गुणांख है उसका मान तनुवेलियन्स यानि डायलूर्ट सुलूशन्स में यूनित नहीं होता एकाई नहीं होता और इसके वज़य से जो मार्थे सक्रेता गुणांख एफ प्लस माइनस है उसके प्लस एक या माइनस एक या इकाई के मान से जो विचलन हो रहा है जो डेवियेशन हो रहा है उसको हम Debye Huckle सिधान्थ या लौ के द्वारा समझा सकते हैं तो Debye Huckle नहीं एक रिलेशन दिया किस किस के बीच में मात्य सक्रेता गुणांख और आयनिक सामर्थ के बीच में यानिक स्ट्रेंथ के बीच में क्वांटिटेटिव रिलेशन एक मात्रात्मक संबंध दिया जिसे हम कहते हैं लिमिटिंग लौ एक्वेशन या सिमान्त नियम समीकरन अब यह समीकरन क्या है तो इसमें है कि लौक आफ एफ प्लस माइनस इस इक्वास टू माइनस एजट प्लस जट माइनस रूट आफ म्यू म्यू क्या है आइनिक सामर्द या आइनाइजेशन स्ट्रेंथ ए हम जानते हैं कॉंस्टेंट है और जो विलायक की प्रकर्ति और ताप यानि नेचर और टेंप्रेचर पर निर्भर करता है सॉल्मेंट की अगर हम पानी की बात करें तो 25 डिग्री सेंटिग्रेट पर जल के लिए एक आमान जो है वो 0.509 होता है तो हम एक्वेशन को लिख सकते हैं log of f plus minus is equals to minus 0.509 z plus z minus root of mu z plus z minus क्या है इलेक्ट्रोलाइट्स के दनायन और रिनायन पर चार्ज यावेश है mu विद्धूत अवगते की आईनिक स्ट्रेंथ है और अगर हम अनन्त तनुवीलियनों तक की सीमा तक भी इस एक्वेशन का उप्योग कर सकते हैं और इसी लिए हमने जो सीमान्त शब्द का उप्योग किया है हम इसको डिबाई हकल का सीमान समीकरन या लिमिटिंग लौ भी कह सकते हैं और जब हम इस एक्वेशन से कैलकुलेट करते हैं तो ठोरिटिकल और प्राक्टिकल वैलू बहुत एक जैसी हमें प्राप्त होती हैं तो डिबाई हकल लिमिटिंग लौ में हमने कुछ कंक्लूजन्स निकाले हैं और उन कंक्लूजन्स के आधार पर एफ प्लस माइनस के मानों द्वारा हम ये कंक्लूजन्स क्लियर कर सकते हैं सबसे पहला क्या है कि log f plus minus का रिनात्मक मान दशाता है कि f plus minus का मान एक से कम है यानि जो activity coefficient है mean activity coefficient अगर हो negative है यानि less than 1 है किसी वितुत अबगते के लिए z plus और z minus constant रहते हैं क्योंकि electrolyte है तो charge constant है और उस इस्थिति में f plus minus का मान सिरफ और सिरफ इस पर depend करेगा आईनि सामर्थ पर दो electrolytes चिनके z plus और z minus के मान समान होते हैं और अगर वो समान ionization strength रखने वाले विल्यनों में होंगे तो mu का मान भी अगर same है तो f plus minus यानि mean activity coefficient का मान भी same होगा और इसको हम क्याते हैं Lewis और Randall का निया चोथा point है कि यदि mu का मान यानि ionic सामर्थ का मान समान रखा जाता है तो फिर उस इस्थिति में हमारे mean activity coefficient का मान z plus और z minus पर ही निर्भर करेगा यानि charge पर निर्भर करेगा और उस इस्थिति में f का मान एक से जादा डेवियेट करता है विचलित होता है आगे हम graph देखेंगे और उस graph में हम देखेंगे कि जैसे जैसे हम concentration बढ़ाते हैं तो deviation या विचलित बढ़ता है तो इसका मतलब यह हुआ कि जो debile huck का limiting law है वो हमारा तनु वीलियनों के लिए जादा लागू होता है समीकरण में जो practical जो हमें values प्राप्त हुई है और जो हम equation से निकालते हैं graph द्वारा तो उसमें हम देखते हैं next slide में हमने graph है यह हमने graph देखा limiting law का तो log of f plus minus और root of mu के बीच में हमने graph की जाए और हम देख सकते हैं कि जैसे जैसे हम concentration को कम करते जाते हैं यहां हमने देखो तीन electrolytes लिए हैं NaCl, calcium chloride और zinc sulfate तो विद्वत अपकटे के लिए डाल का मान जो है वो देखते हैं अगर तो 0.059 एक द्वी सायोजी और एक सायोजी के लिए हो जाएगा 2 into 0.509 हो गया dilute solutions में यह बहुत जादा same होते हैं अगर आप line देखो हमने जो dotted line से बताया है तो वो बहुत जादा 0 के करीब जारी है पर जैसे जैसे हम अगर concentration बढ़ाते जाते हैं तो उस इस्तिती में फिर हमें विचलत दिखाई देता है तो डिबाई हकल का जो सीमान्त नियम है या जो limiting law है वो तनु विल्यनों पर ही लागू होता है अब एक example देख लेते हैं कि अगर आपको exam में पूछा जाए तो mean activity coefficient या F plus minus की गड़ना करनी है दो अलग-अलग electrolytes दे दिये हैं एक दे दिया है 0.01m potassium ferocyanide और दूसरा दिया है 0.01 magnesium sulfate तो सबसे पहले हम करते हैं potassium ferocyanide के लिए तो potassium ferocyanide का dissociation हुआ और K4 FeCN6 किस में तूटा? potassium ions में और ferocyanide ions में और हम जानते हैं कि positive ion पर कितना charge है? एक और उनकी संख्या 4 है जबकि negative पर कितना है? minus 4 और उनकी संख्या किती है? एक तो positive ion के लिए C1 यानि concentration 0.01 इंटू 4 हो गई तो 0.04 हो गया Z1 1 हुआ ferocyanide के लिए C2 0.01 इंटू 1 हुआ और Z2 4 हुआ तो हम आइने की स्टेंग निकाले हाफ C1 Z1 स्क्वाइर प्लस C2 Z2 स्क्वाइर और जब हम इसको simplify करते हैं तो यह आ जाता है 0.1 value put करते हैं हमारे limiting log equation में तो log of F plus minus is equals to minus 0.509 Z plus Z minus root of mu या minus 0.509 Z plus कितना है 1 Z minus कितना है 4 तो इंटू 1 इंटू 4 इंटू root of 0.1 और जब हमने इसको simplify किया तो यह आ गया minus 0.652 .1 को अब जब हम root से clear करेंगे तो यह आएगा 0.32 प्लस में तो अब हम जो है F plus minus को हम लेंगे बार आफ 1.348 क्योंकि क्या है minus 0.652 है तो 1 में से हमने minus किया तो 1 minus का आ गया और remaining कितना बचा 0.348 इसी तरह से हम दूसरा billion लें और दूसरे billion में magnesium sulfate है magnesium भी एक molecule है sulfate भी एक molecule है donor पर charge भी बराबर है दो दो तो म्यू बराबर हो गया हाफ 0.01 into 2 का square plus 0.01 into 2 का square और या आगया 0.04 log of f plus minus a रग दिया 0.509 into z plus b 2 है z minus b 2 है और into 0.04 और simplify किया तो यह आगया minus 0.4072 या f plus minus तो 1 में से गताएंगे तो यह आएगा 0.3916 तो इस तरह से हम किसी भी electrolyte की mean activity coefficient की करना कर सकते हैं अब हम आ रहे हैं next topic पे और वो है हमारा stocks law तो stocks law ने stocks ने हमें क्या दिया है कि जब हमने practically यह देखा प्रायोगिक तौर पर तो हम देखते हैं कि जब कोई आयन विलियन में गती करता है तो उसकी गती अलग अलग विलियन में अलग अलग होती है और आयनिक गती शीलता और चालगता भी अलग अलग होती है तो stock ने इसको ऐसे समझाया उन्होंने क्या कहा कि जब आयन विलियन में या द्रव में गती करता है तो द्रव का यानि विलायक या वीलियन का जो घशन बल है वो उसकी गती का प्रतिरोध करता है यानि वीलियन के अंदर जो बल है वो आयन को गती करने से रोपता है और जिसके फलसरू आयन की गती कम हो जाती है इस टॉक ने इस सिध्धान्थ का उप्योग करा इसको यूज करते वे कि प्रतिरोध की वज़े से आयन की गति कम हो जाती है उन्होंने क्या किया एक गोलाकार आयन माना उन्होंने माना कि जो आयन है उसका गोलाकार है गोला कार माना और इसके अनुसार आयन में उसकी त्रिज्या रेडियस को हमने आर कहा जो एक ग्रव उसकी शान्ता, विसकोसिटी, नीटा है और अगर आयन की गती वी है तो उस हिस्थिती में दरवदारा लगने वाला घशन बल जो आयन की गती को प्रभावित कर रहा है या आयन की गती पर निर्भर करता है वो क्या हो जाएगा फोर्स कितना बल लग रहा है घशन बल फ आज एकोस टू 6 पाई आर नीटा वी 6 पाई आज क्या है जे डिस ऑफ आयन नीटा क्या है विसकोसिती या श्यांता दरव की और व क्या है वो है किस गती से आयन गती कर आए तो इस आयन की गती को पूर्व के अनुसार जो हमने बनाया है उस प्रेरग बल, कुछ प्रेरग बल लगाना पड़ता है तो जब आयन गती करना जा रहा है तो उसके विरुद उसको एक प्रेरग बल या फोर्स लगाना पड़ रहा है ताकि बर्षन बल के प्रभाव को हम समाप्त कर सकें तो हम वीलियन पे कुछ इतना बल लगाएं ताकि ये घर्षन बल आयन को प्रभावित ना कर सकी Suppose करते हैं कि हमने जो प्रेरग बल लगाया है वो F है आयन के घर्षन बल को समाप्थ करने के लिए हम आयन को विद्धुद शेतर में गती कराते एक विद्धुद जनरेशन के लिए लगा दिया जिससे उस पर लगा वा विद्धुद बल कितना बल लगाया है Z I E E जो क्या है प्रेरग बल है और वो प्रेरग बल कितना है घर्षन बल के बराबर है यानि घर्षन बल और प्रेरग बल दोनों बराबर हो गए तो 6 pi नीटा 6 pi r नीटा v is equal to हमने कितना बल लगाया है Z I E E Z charge है E electricity है और E electrons तो V बराबर यानि आयन की गती बराबर हुआ Z I E E upon 6 pi r नीटा तो यह आए हमारा फॉर्मूला कि आयन की इतनी गती होगी अब आयन की गती लगाये गए विद्धुद शेत्र जो हमने शेत्र लगाते हैं वो आयन की गती के समानुपाती होता है यानि V is directly proportional to E या V is equal to एक constant दे देते हैं U E तो U क्या है एक समानुपाती constant है और इसको हम कहते हैं आयनिक mobility या आयनिक गती शिल्टा तो आयनिक गती शिल्टा किसके बराबर हुई यू बराबर V upon E यानि आयन की गती divided by विद्धुद शेत्र तो ये आया Z I E E upon 6 pi r नीटा ये तो V है और multiplied by E तो E cancel हो गया और अब सिरफ इतनी सी चीज बजी है कि यू बराबर Z I E upon 6 pi r नीटा अब हम सब जानते हैं कि किसी बे आयन को जब हम अनन्त अनूता पर तुल्यांकी आयनिक चालगता जो है लेम्डा आई वो किसके समानुपाती होती है गती शिल्टा के तो म्यू आई के तो लेम्डा आई इस डारेक्ली प्रपोर्शनल टू यू आई यानि अनन्त अनूता पर तुल्यांकी चालगता आयन की गती शिल्टा के आयनिक गती शिल्टा के समानुपाती है अब लेम्डा आई इस इक्वेस्ट हो हम लिख सकते हैं एफ यू आई और एफ क्या है फेरेले जिसको हम लास्ट वीडियो में पढ़ चुके हैं और किसी आयन पर अगर हम मानते हैं कि आवेश जैड आई है क्योंकि आयन है तो न्यूट्रल नहीं होगा कोई ना कोई चार्ज होगा उस पर तो lambda i is equal to z i f u i या lambda i is equal to z i f u ki value put कर दी z i e upon 6 pi r nita या यह हो गया lambda i is equal to f e z i square upon 6 pi nita r तो यह आई हमारी अनन्त अनुता पर तुल्यांग की चलगता हूँ अब इस equation से हम क्या देख रहे हैं इस equation से हमें एक बात समझ में आ रही है कि जो आईनिक चलगता है या गति शीलता वो दो चीजों पर निर्भर करती है एक तो वीलियन की श्यानता पर या विसकासिता पर और दूसरा हा आयन की आकार पर क्योंकि हमने शिक्स पाई आर और नीटा दो चीजे हैं जिन पर हमारी आयनिक चलगता निर्भर करती है तो पहली लेते हैं हम माध्यम की या मीडियम की विसकासिती या श्वीलियन की श्यानता तो चलगता जो है वो श्यानता पर या विसकासिता पर निर्भर करती है और इसे सबसे पहले जो है वो वाल्डन ने दिया था इसलिए हम इसे वाल्डन नियम कहते हैं और इसके अनूसार क्या कहा जा रहा है कि विदू तब घटे की तो ल्यांकी चलगता जो है वो माध्यम की विसकासिता के विद्क्रमानुपाती होती है ठीक है तो लेंब्डा इस इन्फाइनाइट इस इन्वर्सली प्रपोर्शनल टू एन जीरो या लेंब्डा बढ़ाएंगे तुल्यां की चालगता कामा कम होता चला जाएगा अगर हम विल्यन की प्रकति जैसे टेट्रा एलकिल अमोनियम लिया है या हम तूसरे आयं लेते हैं तो ऐसे आयन जिनका विलाईकी करण हो जाता है, सॉल्वेशन हो जाता है, जो विलाईक के साथ क्रिया कर जाते हैं, उन पर ये नियम लागू नहीं होता, बाकी सब पर जिन पर सॉल्वेशन नहीं होता, सभी विलाईकों में आयन का आकार अगर एक सा होगा, तो उस इस्थित में lambda infinite and zero kama constant रहेगा दूसरा आयन का आकार अगर हम आयन का आकार बढाते हैं तो तुल्यांकी चालगता या आयनिक गतिशीलता का मान कम होना चाहिए क्योंकि आयन पढ़ा हो गया है तो वो थीरे गतिट करना चाहिए पर यह ऐसा नहीं है, जैसे हम लीथियम और सीजियम, लीथियम की साइज बहुत छोटी है, या हेलोजन्स लेते हैं, तो फ्लोरीन लें या आयोडीन लें, तो छोटे आयनों की गति शीलता और तुल्यांकी चालकता कम है, जबकि बड़े आयनों की अधिक है, तो इसको हम कैस समझाएं, तो इसके लिए स्टॉक ने कहा, कि जो आयन का स्टॉक सूत्र में जो आयन है, उसका रेडियस है, आर, अर्धव्यास है, यह आयनिक जालक या क्रिस्टल यह जालक के आयन के अर्धव्यास के बराबर, यानि हमने रेडियस लिये है, पूरा एरिया नहीं लिया है तो यह किस पर depend कर रहा है उसके crystal पर, crystal lattice पर, अब ionic crystals हैं तो उनका radius कम होता है और वास्ता में छोटे radius वाले आइनों का जो आकार है वो बड़ा होता है तो इससे छोटे radius वाले आइन की सतय पर बहुत ज़्यादा electrostatic force प्रभल विद्धूत आकार्षन बल होता है और यह जो प्रभल विद्धूत शेत्र है इसके कारण छोटा आइन, बड़े आइन की तुलना में क्या करता है आकशन पैदा करता है जल और विलायक क्यानों को अपनी और आकशित करता है विलायक की करण हो जाता है और इसके कारण उसका आकार बढ़ जाता है और जिसकी वज़े से इसकी गति धीमी हो जाती है तो जैसे लीथियम लें, लीथियम के जल योजन की शमता, पोटेशियम से बहुत अधिक होती है और इसलिए लीथियम की जो मोबिलिटी है या आइनिक गती शीलता है, वो पोटेशियम की तुलना में कम है स्टॉक के अनुसार, अगर हम मल्टी चार्ज आइन्स लेते हैं, तो उनकी गती शीलता, सिंगल चार्ज आइन्स की तुलना में अधिक होनी चाहिए लेकिन जब हम मल्टी बहु आवेशित आइन और एकल आइनों की गती शीलता में अंतर जादा नहीं है जैसे सोडियम प्लस है, उसका 50.1 है, मेगनीशियम दो ले लिया तो 55 हुआ, अलुमीनियम लिया तो 63 हुआ तो इस प्रकार से बहुत ज़्यादा आंतर नहीं हो रहा है, बहु आवेशित मल्टी चार्ज वाले, जिनमें एक से अधिक आइन सो चार्ज होते हैं प्रबल विद्दु शेत्र होने से इनका जल्योजन, यानि सल्वेशन विलाइक के साथ क्रिया जादा हो जाती है, इसलिए इनकी गती शेलता में बहुत जादा व्रत्थी नहीं होती है तो इस तरह से तीन इफेक्ट्स हैं, कि एक हम रेडियस की बात करें, एक हम श्यान्ता की बात करें और एक हम चार्ज की बात करें तो इन तीन चीजों के द्वारा आयन की गती शेलता प्रभावित होती है, जिसे स्टॉक ने समझाया था तो यह आपकी वीडियो में है